दोस्तों आपके फ़ोन की बैटरी अगर बहुत जल्दी ड्रेन हो जाती है और आपको उसको स्पीडली चार्ज करना चाहते हैं, fast charge करना चाहते हैं, क्योंकि होता क्या है, हमारे फ़ोन की जब बैटरी स्लो हो जाती है, यानी कि जब लो हो जाती है, ड्रेन हो जाती है पूरी तरीके से, जैसे 10% या 5% बैटरी उसमें रह गई है और हमें जाना है अभी 5 या 10 मिनट के अंदर में कहीं बाहर, तो 10 मिनट भी है उसको हम चार्जिंग पर लगा के रखते हैं, तो हम देखते हैं क्या है उसमें बैटरी जो है सिर्फ लगभग मतलब कुछ ही परसेंट, 5 या 10% ही हुई है, तो इतने में हम बाहर का गुजारा नहीं कर सकते। इसके लिए मैं आपको ये बताता हूँ, पहला ऑप्शन तो आपके पास है पावर बैंक, तो चलिए उसको साइड में रखते हैं। बहुत से लोगों के पास में पावर बैंक नहीं है, लेकिन बहुत से लोगों के पास में पावर बैंक है। तो जो पावर बैंक है तो वो तो उसका मज़ा उठा लेते हैं, लेकिन जिनके पास में नहीं है तो मैं उन लोगों के लिए भी वीडियो लेकर आया हूँ और उन लोगों के लिए जिनके पास में पावर बैंक है, क्योंकि पावर बैंक में ऐसा नहीं है कि हमेशा उसमें बैटरी रहती है। तो कभी ऐसी प्रॉब्लम भी आती है कि पावर बैंक में चार्जिंग नहीं है, then उसमें उसके बाद में आप क्या करेंगे। तो यही सारी चीज़ें मैं आपके लिए लेके आया हूँ कि कैसे आपको अपने फ़ोन को fast charge करना है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा एंड तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, इससे आपका फ़ोन बहुत स्पीड से चार्ज होने लगेगा। करो यार, अच्छा लगता है, आपको भी खुशी मिलेगी, लाइक करो। मतलब ऐसा नहीं है मैं मजाक कर रहा था, लेकिन लाइक कर दोगे तो मुझे बहुत खुशी होती है, बड़ा मजा आता है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनिल और आप देख रहे हैं Anny Info Tech. मैं देता हूं वो इन्फो जो आपके काम आए। अगर आपके अपने फोन को बहुत स्पीडली चार्ज करना है, जब हम चार्ज करते हैं, जैसे हमारे पास में लगभग 10 या 15 मिनट या 20 मिनट है, हमें कहीं बाहर जाना है, फोन में बैटरी इतनी नहीं है, तो आपको चार्ज करने के लिए आपको क्या करना होगा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला ट्रिक, पहले तो ये देखिए बैकग्राउंड में आपकी कोई एप्लीकेशन तो रन नहीं कर रही। तो अगर आपके फ़ोन में बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन कर रही है, जैसे हम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद में हम कुछ इस तरीके से जो एप्लीकेशन है वो उनको ऐसे क्लोज कर देना है। तो आप इस तरीके से अपनी एप्लीकेशन को क्लोज करो तो बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन रन नहीं करनी। दूसरी ट्रिक, पहले आप अपनी बैटरी में जाके देखिए कि आपकी जो बैटरी है वो सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ कंजप्शन ले रही है। जैसे बैटरी में अगर आप जाएंगे तो यूजेस में आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी कि आपकी ये एप्लीकेशन सबसे ज़्यादा बैटरी को कंज्यूम कर रही है। तो आपको क्या करना है, एप्लीकेशन मैनेजर में जाना है, उसमें जाने के बाद में आपको उस एप्लीकेशन को सिलेक्ट करके फोर्स स्टॉप कर देना है। उससे क्या होगा, वो जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर रिसेंट ऐप से कट होने के बाद में भी जो पीछे बैकग्राउंड में चल रही है वो वहां से स्टॉप हो जाएगी। तीसरी ट्रिक, अगर आप अपने फ़ोन की बैटरी को जल्दी से चार्ज कर रहे हैं तो आप अपने सबसे पहले ये देखिए कि आपका चार्जर जो है वो प्रॉपरली अपने स्विच में लगा हुआ है। अगर वो स्विच में प्रॉपरली लगा हुआ है, क्योंकि बहुत सी बार ऐसा होता है कि कुछ स्विच ठीक से काम नहीं करते, यानी कि उसमें लूजिंग की प्रॉब्लम होती है, तो उसमें क्या होता है अंदर स्पार्क होता रहता है, वो इतनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी में होता है जो आपको सुनाई नहीं देता, लेकिन वो प्रॉपरली आपके जो प्लग को है वो प्रॉपर चार्जर मतलब प्रॉपर जो लाइट है वो प्रोवाइड नहीं करा पाता। उस कंडीशन में क्या होता है कि आपका जो फ़ोन है वो प्रॉपर चार्ज नहीं हो पाता। तो ये चीज़ आप ज़रूर देख लें कि आपके घर में कौन सा स्विच एकदम बेस्ट है जिससे लाइट की जो कंजप्शन है एकदम बेस्ट निकलती है, उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, उसमें कोई फॉल्ट ना हो। चौथी ट्रिक, अगर आपके फ़ोन की बैटरी बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है और आपको स्पीडली चार्ज करना है, आपको 5 या 10 मिनट या 20 मिनट के अंदर में कहीं निकलना है, तो आप सबसे पहले ये देखें कि आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा और वाईफाई ऑन नहीं होना चाहिए और साथ ही साथ आपका जीपीएस भी आप ऑफ कर सकते हैं, क्योंकि ये क्या है, ये सारे नेटवर्क हैं। अगर आप अपने वाईफाई को और मोबाइल डाटा को अगर आप ऑफ करते हैं और साथ ही अपने जीपीएस को भी ऑफ करते हैं, तो ये जो है ये पावर को जो कंजप्शन बढ़ा रहे थे ये पावर की कंजप्शन को नहीं बढ़ाएंगे और ये बाकी की और भी एप्लीकेशन को ऑटोमेटिकली स्टॉप कर लेंगे। क्योंकि क्या होता है, जब हमारा नेट ऑन रहता है तो हमारी बाकी की जो एप्लीकेशन है वो रनिंग में रहती है। वो रनिंग में ऐसे रहती है कि जब वो रनिंग में रहती है तो यहाँ से सारा डाटा, आपने देखा होगा कि आपके पास में किसी भी टाइम पर, आप इसका कोई मेंशन नहीं है टाइम, अच्छा एग्जांपल देता हूँ, जोमेटो की एप्लीकेशन है या फिर आप अमेजॉन यूज़ कर रहे हैं या फ्लिपकार्ट यूज़ कर रहे हैं, तो आपके पास में सडनली किसी भी टाइम पर नोटिफिकेशन आ जाता है कि डिनर करिए, लंच करिए, ब्रेकफास्ट करिए, इस तरीके से नोटिफिकेशन आ जाता है। और इन वेबसाइट से भी ऐसे, मतलब इन एप्लीकेशन से भी नोटिफिकेशन आ जाता है कि ये करिए। तो ये क्या करता है, पीछे बैकग्राउंड में एप्लीकेशन को रन करता रहता है और आपके इंटरनेट को भी यूज़ करता रहता है। इस कंडीशन में क्या होता है, बैकग्राउंड में जब एप्लीकेशन रन करती है तो आपके फ़ोन की प्रोसेसिंग रैम को भी यूज़ करता है, साथ ही आपके बैटरी को भी यूज़ करता है, साथ ही साथ आपके डाटा को भी यूज़ करता है। ये सारी चीज़ें जब एक साथ होती हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि आपका फ़ोन स्पीडली चार्ज नहीं हो पाता, और मान लो कि अगर कुछ चार्ज होता भी है तो वो ड्रेन बहुत जल्दी हो जाता है। तो ये चीज़ का आप ध्यान रखना है। पांचवी ट्रिक, अगर आप जानना चाहते हैं कि इसको और ज़्यादा स्पीडली कैसे चार्ज करें तो मैं आपको इसको बता देता हूं कि आप इसको फ्लाइट मोड पे भी लगा के चार्ज कर सकते हैं। लेकिन ये चीज़ को मैं आपको पहले बताता हूं कि अगर आप फ्लाइट मोड पे लगाते हैं तो उसके बाद में आपके पास में कोई भी कॉल्स नहीं आ पाएगी। तो इस चीज़ को आप मेक श्योर कर लीजिए कि अभी जब मैं अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड पे लगा के चार्ज कर रहा हूं तो उस कंडीशन में ऐसा तो कोई टाइमिंग तो नहीं है कि इस टाइमिंग पे मेरे पास में किसी की कॉल आ सकती है। जैसे आप रात को जैसे करते हैं और आपको बहुत जल्दी से चार्ज करना है तो then आप फ्लाइट मोड पे लगा के इसको चार्ज कर सकते हैं। तो मैंने आपको ये वार्निंग देनी थी कि अगर फ्लाइट मोड पे चला रहे हैं तो आपके पास में किसी की कॉल नहीं है, कि ऑलमोस्ट ये सबको पता है, लेकिन जिसको नहीं पता मैंने उसके लिए ये चीज़ मैंने बताई है। और सिक्स्थ ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ कि उसमें क्या होता है, आप अपने फ़ोन को डाटा को देख लें, आपका व्हाट्सअप देख लें, आपकी गैलरी देख लें, क्योंकि व्हाट्सअप से क्या होता है बहुत सारी वीडियोज़ या फोटोज़ वगैरह आती रहती हैं आपके फ़ोन में जो सेव होती रहती है। तो इससे क्या होता है, आपके फ़ोन का जब स्टोरेज बढ़ता है तो आपका फ़ोन हीट होने लगता है, हीट होने लगता है, साथ ही साथ वो बैटरी को भी ड्रेन करता है, क्योंकि हीट तो इसी वजह से हो रहा है ना, पीछे बैकग्राउंड में चला रहा है। तो टाइम टू टाइम आप ये चीज़ देख लें अपने फ़ोन में कि आपके फ़ोन में कुछ ऐसी वीडियोज़, ऐसी ऑडियोज़ या फिर कोई फोटो या फिर कोई ऐसी फाइल्स तो नहीं है जो आपके फ़ोन में एक बिना फालतू की मेमोरी को यूज़ कर रहे हैं। मतलब उस वीडियो का हमारे पास में कोई अभी ज़रूरत भी नहीं है। जैसे न्यू ईयर दिवाली पे बहुत सारी वीडियोज़ आ जाती हैं, बहुत सारी फोटोज़ आ जाती हैं, लेकिन आफ्टर मतलब इस फेस्टिवल के बाद में उन फोटो की कोई ज़रूरत नहीं होती, उन वीडियोस की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो ये चीज़ आप मेक श्योर कर लें कि ऐसी कोई फ़ोटोज़ या वीडियोस तो नहीं है आपके फ़ोन में, अगर है तो उनको भी डिलीट कर दें, क्योंकि होता क्या है, आपका फ़ोन आपने देखा होगा जब ज़्यादा लोड हो जाता है, जैसे हम लोग अपनी एक रफ लैंग्वेज में बोलते हैं कि यार फ़ोन बहुत ज़्यादा भर चुका है पूरी तरीके से, तो क्या है उसको टाइम टू टाइम खाली कर लें, क्योंकि जब फ़ोन का स्टोरेज बहुत ज़्यादा भर जाता है तो उस टाइम पे फ़ोन आपका हीट करता है। हीट इसलिए करता है क्योंकि फ़ोन में जो स्टोरेज है वो उसको यूज़ हो रहा है बहुत ज़्यादा, और जब उस वो फाइल रहती हैं तो वो बैटरी को भी कंजर्व करती हैं, आपके रैम को, परफॉर्मेंस को, ये सब चीज़ भी ख़त्म करती हैं। तो इस चीज़ को भी आप देख लें। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को कर दो लाइक और लाइक और बस लाइक कर दो, और शेयर कर दो अपने फ्रेंड के साथ में जो भी ऐसी प्रॉब्लम से फेस कर रहा है। ऑलमोस्ट सभी लोग यूज़ कर रहे हैं और सभी लोग ऐसी प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो दोस्तों आपका कुछ और सवाल जवाब हो तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपका रिप्लाई कर 100% मैं सभी कमेंट्स के रिप्लाई करता हूं। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथ ही उस बेल आइकन को दबाएं ताकि फ्यूचर में आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, जय हिंद।